आहार, ओशद, अभे एवं ग्यान, शास्त्रों में वर्णित हैं ये चार प्रकार के दान, जिनसे होता है प्राणी मात्र का कल्यान मेरे पती जो कैंसर से पीड़ थे, जो फूर्थ स्टेश पे थे, उस टाइम माता जी ने मुझे सयोग दिया, उनकी भीमारी में काफी सयोग दिया, मेरे लिए एक माता पिता का, माता पिता की तरहें वो मेरा साथ दे रही है, आज मेरे उपर मेरे ना माता पिता हैं, ना मेरे साथ ससूर है, मेरे हज्मेंड मी नहीं है, मेरे दो छोटे बच्चे हैं, एक आट साल की बेटी है, एक दो साल का बेटा है, जिस मैं शायद नहीं होती है। संपर्क सूत्र 9376571001 9376571002 9376571003 7300741008 सानवी, बेटी चीना जैन, बच्चे, तुषार, क्रश, दिवासी मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश, शरी भूपेंदर जैन, श्रीमती मम्ता जैन, पुत्र पुत्र वदू, शरी अनुभव जैन, श्रीमती शिप्रा, पौत्रायान, रिदुएक जैन, बेटी दामात, शरी चनध गुडगाउं और पौत्र बदू श्री विवेक जन श्री मती पालची जैन, शिरी गौरव जैन, शिरी मतिश्रुती जैन, परपौत्र इभम पौत्री, आर्जब जैन, प्रयान जैन, दृष्का जैन, लाइशा जैन बहतर से बहतर की तलास करो, नदी मिल जाए तो समंदर की तलास करो, अरे पत्थर से सीशा तूट जाता है, पत्थर से सीशा तूट जाता है, पत्थर तूट जाए ऐसे सीशे की तलास करो, पत्थर तूट जाए ऐसे सीशे की तलास करो, हर लोग हिंकार में आकर किसी को तोड़ देते हैं, हाथ उठे तो आसिरवाद हो और हाथ तेड़े हो जाए तो तमाचा, क्योंकि उंगली उठे तो स्यावासी, अंगुटा उठ और इह उठे तो हम्हार रखना हाथ तुम्हारे है करोध समझ में आता है लेकिन मान समझ में नहीं आता है क्योंकि कहते है नाग की भी अजीव सी धाक WR Dew毅arda लुग कहते हैं अमाई भी तो नाक है इसलिए मैं कहते हो नाख की अजीव सी धाक है कोई नाख पीछे से नाख काट ले इसलिए आखों के नीचे नाख है इसलिए आखों के नीचे नाख है आप लोगों को नाख का बड़ा सवाल है कोई आपको ग्यारा रुपे मिल्नी में दे दे सच बताना तुम्हें कैसा लगेगा लोग कहते अच्छा लग रहे कि ग्यारा रुपे कोई देने के हैं मैंने कि कोन ने तुम्हारा लिफापा देगा तुम ग्यारा हजार बताओ ना लिफापा में अरे अपने आपको दिल को इतना बढ़ो करो कि दोलत अपने आप छोटी हो जाए क्यों कहते हो अरे उनक्या तो कुछ नहीं ता तुम भूके वेराने हो किसी के गर गए थे अपनी आखों पर इतना कंट्रोल रखो कि किसी के घर की बुराई नहीं दिखे और लोट कर आओ तो अपनी जबान पर इतना कंट्रोल रखो कि किसी की बुराई मत कहो क्योंकि आप लोगों ने पूजन में पड़ा मान महाविस रूप करहीं नी जिगती जगत में आपने देखा घमंड किसको आता है हमेशा बड़े बड़ाई ना करें बड़े न बोले बोल हीरा मो किसे न कहें बड़ो हमारो मोल और दूसरी तरफ का है बड़े गुए तो क्या हुआ जैसे पेड़ी खजूर और पंची को चाया नहीं फल लागे अती दूर और क्या कहते हैं इस नाक की चिंता करोगे तो अगली बार इतनी बड़ी नाक मिलेगी कि सिर पे नाक ही रखे फिर होगे समझ गए हाती जैसे नाक मिलेगी जो जमीन में लटकती मिलेगी इसलिए नाक साग की चिंता नहीं करना है आप लोग ने पर रूखन विकाया भाग बस्ते देवे केंद्री गुआ क्याओन कौन सी परियाए हमने प्राप्त किये यहाँ पर इस की चलती है इसके साथ यह फिरी इसके साथ यह फिरी रूखन विकाया भाग बस्ते देवे केंद्री हुआ क्या कहते हैं भगवान को नमस्कार करने से अपने अपने निरंकार भाव रखने से क्या कुत्ता भी देव हो जाता है और एहंकार रखने से आदमी भी कुत्ता हो जाता है तो एहंकार नहीं रखना है कभी कभी हमने ऐसी पर्याएं पाईं कि पालक आदी लेते हो तो थोड़ी सी सौफ की पत्ती आती हो फिरी में डाल देते हैं और उसका कोई कीमत ही नहीं होती है, ऐसी परियाओं को भी हमने कभी कीड़ा हुए, और देव परियाओं से, मनुस्थ परियाओं से, हमने अनेकोवार निगोट पाया है, क्योंकि कहते हैं, जो बड़े गर्व से कहते हैं, हम पहुँचें चांद सितारों तक, जो अभी सांति संदेज छोड़ कर आए, इनव के द्वारों तक, बेख हमें बताएं कि सच मुच, कितने इसने के भूके हैं, जो चांद सितारों तक पहुँचें, जो चांद सितारों तक पहुँचें, भाई के गर्दे अच्छुतें हैं, भाई के गर्दे अच्छुतें हैं, हमने क्या यहां असुद्धी का इस्तान कम से कम पांसो गजदूरी पर होता था वो उमने विस्तर के तके बगल में बना लिया आप समझागे जिस चीश की मैं बात कर रहे हूं क्या तरक्की किया तुमने पहले माबाप के पैर चूते थे क्योंकि उंगलियों पर जहान है उंगलियों प और जहां नहीं वाटसफ है, फेस्बूक है, लेकिन वहां का फ्यार कहा है, आपके पास कोई अपनत वाली चीज नहीं रही, हमारे यहां पहले कितनी अदब और मर्यादा थी, मंदिर में कोई आए, बड़ों के पास आए, तो सिर ढखे जाते थे, अभी भी वो मर्यादा गए जब जमाई दरवाजे पर आता है, तो क्या करता है, रुमाल रख लेता है, सिर्फ है, क्योंकि लेकिन आज हमारी मर्यादा हमने मंदिरों में खोड़ी, बादव आना यहां और सक्स को दरकार है, मेरे पास आओ, मेरे को कोई चिंता नहीं, मेरे तो माँ के समान हूँ तुम तेरे पास आजाओ तुम कहीं भी गुमों। लेकिन परमात्मा के द्वार में आओ तो अदव और मर्याद से आओ। बादवाना यहां और सक्सको दरकार है। तो महर्वा सहंसानो साइक दरौर है। देवाद देवचरने परचरनम सर्व दुख निर्वःनम। काम दो ही काम दायनी परचनियादाद्रतों नित्रम। जिस विन नहीं जिन राज सिजे तूर लो जग कीच में एक बिने गुन ऐसा है जो धर्म में भी मार्दव धर्म है। समझ गए? मैंने एंकार का भाव करना सोले कारन भावना में भी एक बिने भावना है तप में भी एक बिने तप आपको बत्मने तपों के वेद में एक बिने गए लेकिन आज आदमी बिने भूल गया जिन माबाप के हम पैर चुकर निकलते थे आज माबाप को पूछने में डर लगता है हमसे क्योंकि हमारे माबाप सिखाते थे कि वेटे जितने चादर हो, उतने पैर पसार ना, आज हर पांच मिट में मैसेज आता है, कोई लोन लेना हो तो ले लो, आज हमारे चादर से बड़े पैर हो गए, मकान बड़े हो गए, दिल छोटे हो गए, हमारे घर में दो ही नहीं समाते, हमारे माबाप को भी लोग कहते है उनका मन नहीं लगता है, हमने कई मन नहीं लगता है, तुम अच्छे से बोलते नहीं हो, क्योंकि मैंने हवा के सौक से खोली थी किडिकिया, सारी गली का गंद मेरे घर में आ गया, सारी गली का गंद मेरे घर में आ गया, जिन बच्चों को तुमने इतने प्यार से पाला था कि ये छोटा सा वीज एक दिन बट ब्रक्ष की तरह हमारे घर में फुलवारियों से भर जाएगा गर उन्हीं बच्चों ने तुम पर क्योंकि कहते हैं जिने हम बोलना सिखाते हैं वो चुप रहना सिखाते हैं जिने कायता सिखाता वो हमारे एफ गिनाते हैं और ही कुछ हम से ही गल्तियां कि जिने गिंती गिनाई थी वो गल्तियां गिनाते हैं जिने गिंतियां सिखाई थी वो गल्तियां गिनाते हैं आप ध्यान को हमारे हमर यादा खतम हो गई हमारे जीवन में एहंकार इतना आ गया और एक एक वार एहंकार आया मारीज को क्या हुआ था हैंकार ही तो आया था कि मैं तो तिर्थंकर होने वाला हूँ इतना सा एहंकार कौन महापुरस में जन्वे थे तिर्थंकर जिनके दादा हो चक्रवर्तिय जिनके पिता हो और कामदेव जिनके चाचा हो ऐसी परम विसुद परमपरा में जीने वाले भी क्या हुआ कितनी वार तो पेड़ पौदे जानवर बने हैं और जब गुरुओं की बाणी सुनकर इर्दियंगम कर लिया तो क्या हो गए महावीर बन गए क्योंकि राह थकती नहीं रागी थक जाता है मैंने कहा चाह मिठती नहीं जो भी बचनों को अपना है वही महावीर बन जाता है लेकिन आज हमारी हालत उसकी तरह है तो रसगुले ने देखा आरे मुझे तो जाड़ जाड़ के उठा रहा है दुकानदार खुस हो गया कहले हास तो मुझे बड़ी पूजासी करने का विचार है क्या बात है मुझे पहुचा जा रहा है मेरा प्रक्छाल किया जा रहा है खुस हो गया दोना तो फिर दोने को तराजियू में रखा बोले बात तो मेरा बजन भी लिया जा रहा है रसगुले रख दिय मैं कितनी खुसी का कारण बना हूँ लेकिन थोड़ी देर बाद अपने उकाद पता चली जब टेबुल पर आया बच्चों ने खा लिया और दोने को मुड़ा और डस्ट्रीन में फेक दिया तुमारी हालत भी इसी दोने की तरह है जब आते हो तो लोग तालियां बजाते हैं बरात के समय में आगे नासते हैं और जब तुम मर जाते हैं तो तुम्हें आगे कर देते हैं लेके मूरक तुई जा आगे हम काय को जाएं आज घर परिवार में लड़ाई क्यों हैं क्योंकि जिस मां के इस सारे पर बेटा चलता था और बीबी आते हैं इतनी खातिरदारी क बोलेलो नहाने के लिए कपड़े रख दिये खाना रख दिया ये रख दिया वह रख दिया टिफिन लगा दिया करो है अपना ध्यान नहीं रख दिये इतनी जौदॉ अपना भब का दिखाने लगी कि वो मां को भूल गया अब मां कैसे बरदास्त करेगी इसने पच्चीस साल तक बुद्धी सिखाई थी उसको बुद्धिमान मनाये था और आते ही कल की छोकरी ने सारी मटिया मेट कर दिया से तो विचारी को मजबूरी में गुस्ता आए गई कि कल की छोकरी आके और आजकल तू ऐसे और के थे बोले आपकी मम्मी आपको चाहती ने हमने कि कल की आई जैर पैदा कर रही है अरे पच्चीस साल का तू ने कर दिया इसी ने किया है वो उसके प्राण से प्यारा जिगर कटकुड़ा था कलेजी कटकुड़ा था तेरे पास सो साधन है मनोरंजन के लेकिन वो तो एक मात्र मनोरंजन का साधन का हो सब कुछ उसके लिए वही था लेकिन मैं यह नहीं कहती हूं कि बहुँ की गलती है सासों को भी चाहिए कि अपने हैंकार को सुबह सुबह उटकर जैजनेंदर कर लो बहुँ अभी एक बार मैंने एक बहुँ सी का तुम सास के पैर चूती हूं की नहीं बोले नहीं चूती हूं बोले उनकी आदत बिगड़ जाएगी मैंने के बिगड़ी होगी तो सुधर जाएगी अरे जब तु पैर चूने जाएगी तो एक बार तो कहेगी कि आसिरवाद बेटा कूफ फलो फूलो कि लगे नहीं उसकी आसिरवाद बिगड़ जाएगी पैर दावूंगी तो मैंने के जरूर दावना क्योंकि तुम्हारे बच्चे कारवन को फी है यदि तुमने बुजर्गों की सेवा की होती तुम्हें अपने बच्चों से कोई सिकायत नहीं होती तुम्हें अपने बच्चों से कोई सिकायत नहीं होती तो घर में मिलकुल मान मरियादा रखो पहले कितनी मान मर्यादा थी बाबु जी, दादी जी, जीजा जी, बाओ जी, जेट जी, नंद जी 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 भाई, सब से जी करके बोलते थे आजकल पती को ऐसे बुलाती जैसे कुट्टे को बुला रही मिलकुल सब से घटना है एक बार किसी ने सेलू सेलू का तो मैंने कही वो सेलू कुट्टे को भी कह रही थी सालू सेलू मुझे समझ में नहीं आया वो सालू कुट्टे को कहते हूँ मुझे लगा कुट्टे को बुला रही मैंने कही तेरी मम्मी कुट्टे को बुला रही तो वो कुत्ते को लेकि पैची, बोली नहीं दीदी, इसको नहीं बुला रही थी, इनके पापा को बुला रही थी, मैंने कि क्या कह रही थी, तुम बोली, मैंने बुला ता सैलू, मैंने कि इस कुत्ते का नाम क्या है, बोले सालू, हमने कि इतना सफर के जो समझ भी नहीं आ कुत्ते को बला रहे कि पत्थनी को बिल पती को बला रही हो ले नहीं इनका सेलेंद्र नाम है न तो प्यार से सैलू कह देती हो हमने ज़िएर कि जिहार का और कोई तरीका नहीं है कि तरे पास अरे एक बार नहीं नहीं बहु आई तो सास ने का बेटा मठ्था भी लो ले, दः भी लो ले, तो वो दः भी लोने लगी, और मख़न आगया उपर तो सास ने एक चाटा मारा और वोली बत्तमीज, तुझे अकल नहीं तेरे बाओजी का नाम है, तु ऐसे नाम लेती है, वो लिमाजी गलती हो गई, आगे से नाम नहीं लोंगी, दूसरे दिन फिर सास ने वोई काम दिया, अब फिर विलोया, वो लिमाजी, माजी, बाओजी उपर आगे कहा रख दो इस कारिक्रम के पुन्यार जक्ति, शिरीमती किरंडेवी जैन परिवार डीमापुर असम, शिरीमती मनूर्मा जी जैन, जियोतीनगर, जैपुर राजिस्थान, शिरी विमलकुमार जी जैन, शिरी महींदर जी, गुन पाठनी, किशनगर, शिरी विकास जैन, शिरीमती वर् अभिनव जैन गोहाना हर्याणा शिरी सतीष जी जैन सपरिवार गोहाना शिरी अशोग जी श्रीमती कांता जैन शिरी राहुल श्रीमती नीलू रुशील निशिल एवं समस्त कासलीवाल परिवार जैपो राजिस्थान स्वर्गे शिरी हेम चंद जैन जी एवं स्वर्गे शिरीमती पुष्पा देवी जैन जी की स्मृती मी पुत्र एवं पुत्र वधु शिरी आनंद जैन शिरीमती सुधा जैन जी पौत्र एवं पौत्र वधु शिरी विवेक जैन शिरीमती पाल जी जैन शिरी गौरव जैन श्रीमती श्रुती जैन, परपौत्र इबं पौत्री, आर्जव जैन, प्रयान जैन, द्रिशका जैन, लाइशा जैन परम पूजनिये वात्सल्य मूर्ती, जिन्धन प्रभाविका, आरिका रतनिश्री 105, स्रस्ट्री भूशन माताजी की मंगल प्रेणना इवा माशरवाद से अतिशे शेत्र श्री महावीर जी में विगत वर्षो से संचालित है चतुरुविद संग की आहार व्यवस्था जिसमें आहार, विहार, पिच्छी, कमंडल, वस्थ, शास्थ, औशदीदान, आदी व्यवस्था सुचारू रूप से निरंतर की जा रही है यहां माताजी के मंगल प्रेणा से व्रध है एवं असहाय लुगों की सेवा के साथ ही अनेका नेक जन सेवा के कार्य भी किये जा रही है महादान, आहरदान जैसे पुनीत कार्य से जुड़कर आप भी घर बैठे धर्मलाब ले सकते हैं शिरो मणी संडक्षक 2,11,000 संडक्षक 1,11,000 अती विशिष्ट सदस से 51,000 सदस से 31,000 सामान सदस से दो वर्ष 21,000 सामान सदस से ता एक वर्ष 11,000 एक दिवसिये आहर व्यवस्था 21,000 संपर्क सूत्र नेहा दीदी 966-040-3861, 937-657-1001, 937-657-1002, 937-657-1003, 7300-74-1008 आप अपनी दानराशी निम्नलिखित खाता संख्या में जमा करा सकते हैं द्वारा दिया गया दान 80 जी एवं 12 एक अंतरगत कर मुक्त रहेगा